नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका himindia education YouTube channel पे। दोस्तों एक बार फिर से himindia education आपके लिए जॉब से रिलेटेड अपडेट लेके आया है और इस वीडियो में जो है हम लोग आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि कहाँ पे जो है एलडीसी और कहाँ पे जो है मल्टीटास्किंग स्टाफ की जो है भर्ती होने जा रही है। तो दोस्तों ये जो दोनों भर्तियाँ ये REGULAR बेसिस पे होने जा रही है और सेंटर का स्केल जो है सेवन पे कमीशन इनको दिया जाएगा। कोई कॉन्ट्रैक्ट पीरियड नहीं है, कोई डेली वेजेस पीरियड नहीं है इसमें। तो अगर आप इन पोस्टों के लिए एलिजिबल है तो इस पोस्टों के लिए अप्लाई ज़रूर करें, क्योंकि इससे अच्छे गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपको फिर दोबारा हिमाचल में सेंटर की जॉब लेने के लिए नहीं मिलेगी। तो स्टार्ट करते हैं अब ये नोटिफिकेशन की कैसे आपने अप्लाई करना है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा। तो ये जो नोटिफिकेशन है दोस्तों Himalayan forest research institute Shimla की तरफ से जारी की गई है, जिसमें कि एलडीसी की तीन पोस्टों के लिए भर्ती निकाली गई है। एलडीसी यानी कि लोअर डिवीज़न क्लर्क जिसे बोला जाता है। जनरल कैटेगरी की इसमें दो पोस्टें हैं और एससी कैटेगरी की एक पोस्ट है इसमें। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो बारहवीं पास व्यक्ति जो है इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है। जब आप रिटन टेस्ट अपना क्लियर कर जाएंगे उसके बाद जो है आपका टाइपिंग टेस्ट भी इसमें लिया जाएगा। तीस से पच्चीस इंग्लिश की टाइपिंग अगर आप चूज़ करते हैं तो आपको पच्चीस, सॉरी इंग्लिश की टाइपिंग में आपको तीस वर्ड जो है पर मिनट टाइप करने होंगे और हिंदी की टाइपिंग में जो है आपको पच्चीस वर्ड्स पर मिनट टाइप करने होंगे। तो ये आपने, ये आपका जो टाइपिंग टेस्ट है टाइपराइटर पे होगा। अगर आप कंप्यूटर पे देना चाहते हैं तो आपको जो इंग्लिश में टाइपिंग स्पीड आपकी पैंतीस होनी चाहिए और हिंदी में जो है तीस होनी चाहिए। तो ये आपके पास ऑप्शन होगी कि आप टाइपराइटर पे जो अपनी टाइपिंग टेस्ट देना चाहते हैं या फिर आप कंप्यूटर पे देना चाहते हैं। एज लिमिट की बात करें तो अठारह से सत्ताईस वर्ष के व्यक्ति इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एससी कैटेगरी के लिए जो अपर एज रहेगी वो सत्ताईस की जगह बत्तीस रहेगी और पाँच साल की रिलैक्सेशन उनको भी दी जाएगी जो अभी हिमाचल प्रदेश या किसी और स्टेट गवर्नमेंट में जॉब कर रहे हैं और इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो ये तो होगी पहली लोअर डिवीज़न क्लर्क की बात। बेसिक पे की बात करें तो lower division basic basic pay जो इनको दिया जाएगा एलडीसी को उन्नीस नौ सौ दिया जाएगा। इसके ऊपर जो है अठतीस परसेंट अब डीए है सेंट्रल गवर्नमेंट का, तो वो लगा दे तो कम से कम अट्ठाईस उनतीस हज़ार आपकी सैलरी जो है इसमें स्टार्टिंग बनेगी। अगली पोस्ट जो है एमटीएस की या मल्टी टास्किंग स्टाफ की है, दो पोस्टों के लिए भर्ती हो रही है। बेसिक पे अठारह हज़ार है तो छब्बीस हज़ार के आसपास इनकी सैलरी बनेगी और REGULAR भर्ती है ये भी। इसमें एक पोस्ट जनरल की और एक पोस्ट एससी की भरी जा रही है। इसके लिए जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो मैट्रिक रखी गई है। मैट्रिक पास कोई भी व्यक्ति इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है। एज लिमिट की बात करें तो अठारह से सत्ताईस वर्ष रहेगी और एससी के लिए जो है बत्तीस साल उम्र रहेगी अधिकतम। पाँच साल की रिलैक्सेशन इसमें भी दी जाएगी जो अगर आप गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में किसी में वर्क कर रहे हैं और इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। अब इसमें सिलेक्शन कैसे होगा उसकी चर्चा कर लेते हैं। तो इसमें दोस्तों दोनों पोस्टों के लिए आपका रिटन एग्जाम होगा। एलडीसी के लिए हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम होगा जिसमें प्लस टू लेवल के क्वेश्चन आएंगे, एप्टीट्यूड के पच्चीस, इंग्लिश के पच्चीस, अवेयरनेस के पच्चीस और पच्चीस क्वेश्चन ही आपको रीजनिंग के पूछे जाएंगे। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो कम से कम आपको minimum minimum qualifying marks fifty percent तो लेने ही पड़ेंगे, बाकी इसके ऊपर जितने भी होंगे उसकी मेरिट बनेगी। एससी कैटेगरी के है तो मिनिमम चालीस परसेंट मार्क्स तो आपको लेने ही पड़ेंगे। दो घंटे का आपका ये एग्ज़ाम होगा।
दूसरा जो पोस्ट है एमटीएस, इसमें भी हंड्रेड मार्क्स का एग्ज़ाम होगा। इसमें भी टेंथ लेवल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एग्ज़ाम पैटर्न सेम रहेगा, एप्टीट्यूड, इंग्लिश अवेयरनेस और रीजनिंग इसमें पूछी जाएगी और क्वालिफाइंग मार्क्स आपको इसमें भी लेने मैंडेटरी रहेंगे। दो घंटे का ये भी आपका एग्ज़ाम होगा। दोनों एग्ज़ामों में जो है नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, वन फोर्थ जो है आपके एवरी क्वेश्चन रॉन्ग क्वेश्चन पे जो है मार्क्स कटेंगे। इसके बाद जो सीरियल नंबर वन LDC की पोस्ट है, इसमें जब आप टेस्ट क्वालिफाई कर जाओगे फिर आपकी मेरिट बनेगी दस रेशो के हिसाब से, यानी कि अगर ये LDC की पोस्टों की बात करें तो तीन पोस्टें थे तो तीस पोस्टों तीस कैंडिडेट को जो है टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। उसके बाद फिर मेरिट से सिलेक्ट किया जाएगा कैंडिडेट को। टाइपिंग टेस्ट जो होगा वो क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, जो आपकी मेरिट बनेगी वो ओनली ओनली रिटन एग्जाम पे ही बनेगी। और जो मल्टीटास्किंग स्टाफ है इसमें डायरेक्ट जो है मेरिट बेसिस पे ही आपकी सिलेक्शन होगी, इसके आगे एग्ज़ाम के बाद कुछ नहीं होगा। कुछ जनरल या इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन की तरफ चलते हैं तो इसको अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो ऑफलाइन रहेगा। एप्लीकेशन फ़ीस जो है आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाना होगा, उसके माध्यम से पे करेंगे। जनरल कैटेगरी के लिए जो है तीन सौ रुपये फ़ीस रहेगी और एप्लीकेशन फ़ीस जो है इसमें और प्रोसेसिंग फ़ीस दोनों को मिला के एप्लीकेशन फ़ीस जो रहेगी आपकी वो दो सौ रुपये रहेगी, प्लस जो प्रोसेसिंग फ़ीस है वो सौ रुपये रहेगी, तो तीन सौ रुपये जो फ़ीस है आपको नॉन रिफंडेबल रहेगी, ये आपको इसमें बैंक ड्राफ्ट के माध्यम से पे करनी होगी। अगर आप S C S T candidate से हैं तो आपकी जो फ़ीस रहेगी प्रोसेसिंग फ़ीस ही लगेगी जो कि आपकी हंड्रेड रुपीज़ रहेगी। तो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस जो है अगर आप S C S T category से है वो नहीं लगेगी। बैंक ड्राफ्ट आपको बनाना होगा, बैंक ड्राफ्ट जो बनाना होगा वो director H P H F R I free payable at Shimla के नाम से बनाना होगा। और इसके बाद कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट की तरफ चलते हैं। लास्ट डेट जो इसको अप्लाई करने की रहेगी दोस्तों वो 25 नवंबर रहेगी। 25 नवंबर तक जो आपके Application form है वहाँ पे पहुँच जाने चाहिए। किसी प्रकार का इंटरव्यू इसमें नहीं होगा क्योंकि क्लास थ्री और फोर कैटेगरी की ये पोस्टें हैं। और Application form जो आप फिल करेंगे उसके साथ एसेंशियल डॉक्यूमेंट लगाएंगे, वो इनके पते पे भेजेंगे। The head of office Himalayan forest research institute, conifer campus, Panthaghati, Shimla एक सौ इकहत्तर जीरो तेरह, इस पते पे आपको ये भेजना होगा। पच्चीस तारीख तक आपके जो फॉर्म वहाँ पे पहुँच जाने चाहिए। और जो अगर आप ट्राइबल एरिया से हैं तो आपकी जो यहाँ पे स्टेट्स बताई गई हैं या एरिया बताया गया है तो उनके लिए ट्राइबल एरिया के लिए पंद्रह दिसंबर इसकी Application form वहाँ पे पहुँचने की लास्ट डेट रखी गई है। और किसी भी स्टेट से आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं दोस्तों, आप इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप गवर्नमेंट सर्वेंट हैं तो आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी साथ में लगाना होगा। और इन कैंडिडेटों को जो है न्यू पेंशन स्कीम के अंतर्गत जो है पेंशन दी जाएगी। अगर आप अधूरा फॉर्म भरते हैं तो आपका जो Application form है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ये आप Application form आप इस वक्त स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस Application form को जो है आपको फिल करके इनके पते पे भेजना होगा। ये Application form और पूरी पीडीएफ जो है आपको विदाउट एनी वाटरमार्क मिल जाएगी, जो कि हमारी वेबसाइट W W W him dash India dot com पर हमने अपलोड कर दी है। तो दोस्तों इस ये वीडियो आपको अगर अच्छी लगी, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और चैनल को सब्सक्राइब, बेल बटन को ऑन जरूर कीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching Himindia education.